पश्चिम बंगाल में लोकसभा चुनाव के लिए हो रहे मतदान के बीच हिंसा की खबर सामने आई है। बंगाल के कूचबिहार जिले के दिनहाटा इलाके में BJP कार्यकर्ता के घर बाहर बम मिला। वहीं कूचबिहार में ही चांदमारी इलाके में BJP के बूथ अध्यक्ष लाभ सरकार के साथ मारपीट हुई। BJP नेता के सिर में चोट आई है, उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। हमले का आरोप टीएमसी पर लगाया गया। मिली जानकारी के मुताबिक कूचबिहार के चांदमारी इलाके में ही जमकर पथराव हुआ। इसका एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें दोनों तरफ से लोगों को पत्थर चलाते हुए देखा जा सकता है, एक दूसरे पर पत्थर फेंकते हुए देखा जा सकता है। पथराव की वजह से इलाके में वोटिंग भी प्रभावित होने की उम्मीद जताई जा रही है। BJP लंबे समय से कहती आ रही है कि बंगाल में चुनाव के दौरान हिंसा हो सकती है। यही वजह है कि BJP नेता पर हुए हमले का आरोप मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी पर लगाया गया। टीएमसी कार्यकर्ता भी घायल हुए हैं। वहीं पार्टी टीएमसी पर यह आरोप लगे। सूत्रों के मुताबिक पश्चिम बंगाल में 18 अप्रैल की रात को भी हिंसा हुई थी, जब टीएमसी के दो कार्यकर्ताओं पर अज्ञात हमलावरों ने अटैक कर दिया था। कूचबिहार में हुए इस हमले में दोनों टीएमसी कार्यकर्ता घायल हो गए। उत्तर बंगाल विकास मंत्री और टीएमसी के दिनहाटा विधायक उदयन गुहा ने BJP पर इस हमले की साजिश रचने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि दोनों कार्यकर्ता दिनहाटा में बूथ समिति अध्यक्ष के घर जा रहे थे, तभी उन्हें रोक लिया गया। उन पर धारदार हथियारों से हमला किया गया। BJP के एक स्थानीय नेता ने टीएमसी कार्यकर्ताओं पर हुए हमले में हाथ होने से इनकार किया। उन्होंने कहा कि टीएमसी की अंदरूनी कलह है, इसमें BJP का हाथ नहीं है। बंगाल के कूचबिहार, जलपाईगुड़ी, अलीपुरद्वार में पहले चरण में वोटिंग हो रही है। वहीं पुलिस ने मुस्तैदी दिखाते हुए रात में ही यहां पर बड़ी संख्या में तैनाती कर दी, ताकि किसी भी तरह का टकराव देखने को ना मिले। एक पुलिस अधिकारी ने यह भी बताया कि टीएमसी कार्यकर्ताओं को चोटें आई हैं। मामले की जांच की जा रही है और हमलावरों की तलाश भी की जा रही है।